हेलो फ्रेंड तो देखिए मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है, इसमें मैं ग्रीन चटनी बनाऊँगी। कल मैंने वीडियो डाला था मीठी चटनी का। इसके लिए मैंने धो के कम से कम एक कटोरी चॉप्ड करके धनिया पत्ता ले लिया है। ये चटनी फ्रिज में आराम से आठ से दस दिन चलेगी, हरी चटनी हो, मीठी या तीखी। इसमें मैंने एक मुट्ठी लिया है पुदीना पुदीना ज़रूर डालिएगा। ये तीनों चटनी हर चाट में जाएगी, रगड़ा पेटी में जाएगी, समोसा में जाएगी, सब में जाएगी, इसलिए मैंने आपको चटनी दिखा दिया है। यहाँ जाएगा चार से पाँच तीखी मिर्ची जो तीखी हो, और आठ से दस मैंने यहाँ लहसुन की कलियाँ लिया लिया और आधी मुट्ठी मैंने भुना हुआ मूंगफली लिया है छिलका निकाल के, ये ज़रूर डालिए, नहीं हो तो सेव डाल दीजिए, यानी सेव नमकीन डाल दीजिए। और यहाँ मैंने वन टी एस पी मैंने नींबू डाला था, नींबू निकाल के, और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक डाला और इसे नो मिक्सर जार में चला लेंगे। पर फ्रिज का ठंडा पानी मैं बनाने से पहले दस मिनट पहले फ्रिज में कटोरी में ठंडा पानी रख दी और पिंच मैंने यहाँ शक्कर डाला था, ज़्यादा नहीं पिंच शक्कर डाला था। और ये मिक्सर में चला के ला दिए। जो दिए देखिए कोई बोलेगा मैंने बिना कलर के, मार्केट में हर चटनी में कलर होता है, पर बिना कलर की मैंने चटनी फटाफट बने। पर क्यों? क्योंकि फ्रिज के पानी अगर डालेंगे तभी कलर प्रॉपर आएगा। तो देखिए मुझे इतना थिक नहीं चाहिए, मैं इसमें और डालूँगी थोड़ी सी ठंडा पानी, फिर इसे मिक्सर जार में चला के लाऊँगी और इसे डब्बे में या टाइट डब्बे में करके रख दूँगी। तो ये हो गई हमारी फटाफट तीखी और चटपटी हरी मिर्ची, धनिया पत्ता सबकी चटनी हो गई, हरी चटनी हो गई और मीठी चटनी की मेरी वीडियो कल ही अपलोड हो गई, तो मैं अटा डब्बे में भर दूंगी। और ये है लाल वाली चटनी, चाट में जाएगी। मैंने आठ से दस मिर्ची को दस मिनट मैंने कुक कर लिया था, गर्म पानी में उबाल लिया था, दस मिनट घड़ी से मैंने उबाला था और सारा बीजा निकाल के मैं इसे ले लूँगी। तो सारा बीजा निकाल के मिक्सर जार में ले ली। पंद्रह से बीस मैंने लहसुन के कलियाँ ले ली, आधा टुकड़ा मैंने यहाँ अदरक ले लिया। ये चटनी चटपटी होती है। और यहाँ मैंने दो चम्मच मैंने दो चम्मच मैंने टीएसपी से लिया है जीरा, पाउडर नहीं है ये जीरा है। और यहाँ मैं डालूँगी दो चम्मच टू टीएसपी मैं डालूँगी चाट मसाला। और ये फटाफट आपकी हो जाएगी तीखी वाली चटपटी रेड वाली चटनी, या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और वही ठंडा फ्रिज के पानी। तो ये भी मैंने पीस लिया, इसे भी अटाई डब्बे में भर दूंगी। दोनों तीनों चटनी रेडी हो गई है और ये हो गई मेरी रगड़ा पेटी की चाट। तो ये तीनों चटनी से मैंने रगड़ा पेटी बनाई, इसकी वीडियो में आज अपलोड करने वाली हूँ। तो इस न्यू ईयर पर आप चटपटी घर में ही चाट बनाइए मेरी रेसिपी से, फिर कमेंट करें आपको ये रेसिपी कैसी लगी।